तो एम एम एल ए का चुनाव विधानसभा का शुरू हुआ और ईटा फुटा रोरी और जालना शुरू कर दिया।
ये वो रास्ता है जिसका लोग बार बार जिक्र कर रहे हैं और रास्ते तो वाकई में सिर्फ मिट्टी का ढेर बनाया गया है, यानी पगडंडी आप बोल सकते हैं।
पानी हर एक साल जमावड़ा कर देता है और जमावड़ा
दो मिनट लगेगा, देख लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल। हम Kusheshwar Asthan विधानसभा क्षेत्र के लराच घाट में हम हैं। कौन सा पंचायत आता है?
बिसरिया पंचायत।
बिसरिया पंचायत आता है। यहाँ पर देखिए दुर्गा जी का भी एक पंडाल है और यहाँ पर तमाम जो यहाँ के लोकल लोग हैं उनसे हम बातचीत करेंगे। पंचायत में क्या सुविधाएं हैं, क्या नहीं है, क्या होना चाहिए। विधानसभा का चुनाव है, वोटिंग की प्रक्रिया तीस अक्टूबर को होगी। नेताजी लोग आते ही होंगे वोट मांगने। क्या लगता है क्या मुद्दे हैं इस तरफ के?
इस तरफ का मुद्दा है सर, हम लोग को तो पानी एरिया है, थोड़ा रोड सड़क चाहिए, थोड़ा हाँ तो आए है वो देख रहे हैं सर।
वो तो हम देख रहे हैं जिस रास्ते से आए हैं बाढ़ की वजह से रोड बह गया है, लेकिन ढलैया रोड जरूर सरकार ने करवाया था।
जी हाँ, बह गया। जी नहीं, ये पिचिंग हुआ था, ये रोड का ढलैया नहीं था।
हाँ, पिचिंग हुआ था, वही बात ढलैया।
हाँ, यहाँ इधर कुछ भी नहीं।
इधर से ये पगडंडी बनाया है।
हाँ, इधर पखंडी बना हुआ है।
क्या मुद्दा क्या है आप लोगों का नाम बताइए पहले।
कि मेरा नाम रामशंकर मुखिया।
और आपका?
मोहन मुखिया।
मुखिया। मुखिया समाज जो है वो लोग मल्लाह समाज को मुखिया कहा जाता है, यही ना, मैं ठीक हूँ?
जी हाँ, मल्लाह समाज। जी।
हाँ, तो क्या आप लोगों की आ, मतलब इधर के जो विधि व्यवस्था हैं, क्या सरकार ने दिया है, क्या बाकी रह गया है?
यहाँ तो
यहाँ तो कुछ नहीं दिया है। रोड देख सकते हैं कैसा है नहीं है। यहाँ सरकार कुछ नहीं किया कर रहा है। यहाँ का नेता कुछ नहीं है।
यहाँ नेता आते नहीं, जीत के जाते आते नहीं, आज तक कभी आया नहीं है। सिर्फ वोट आए, अभी आया नहीं है।
अभी आए वोट मांगने?
आता है वो
कुछ बोल के चला जाता है, आया बोला कुछ ये देगा वो देगा, बाद में कुछ नहीं देता है, सबका बकवास है।
अच्छा, मुद्दा क्या चाहिए, किस मुद्दे पर वोट कर?
हम लोग का रास्ता चाहिए, स्कूल चाहिए,
हाँ,
शिक्षा
हम लोग के सर रास्ता चाहिए। हम लोग को रामचंद्र चौपाल नाम है और लरांच घाट से इधर लरांच जाने के रास्ते ही नहीं है।
रास्ता नहीं है, पानी है थोड़ी देर आगे बाद पानी आगे जाना पानी
हाँ? पूरा पानी है, पानी है, नाव से जाना पड़ेगा।
नाव जाने पड़ेगा सर,
नाव अभी नाव चलाते हैं
अभी जाते हैं हम लोग लाव से, अभी हम लोग लाव
नाव नाव पूरा।
आप नाव
जाते हैं।
हम नाव चलाते हैं।
चलाते हैं? तो अभी नाव से लेके आए हैं?
हाँ, नाव से लेकर पब्लिक आए हैं यहाँ, इसलिए हम लोग का रास्ता चाहिए।
अच्छा, खैर नाव नाव के भी पूरा दृश्य हम यहाँ से कवर करेंगे और दिखाएंगे, बताएंगे। फिलहाल आप आपके यहाँ की स्वास्थ्य सुविधाएं कैसी हैं?
स्वास्थ्य तो बिल्कुल नादार है, एकदम बिल्कुल नहीं है।
कुछ सुविधा नहीं है सर।
कुछ भी नहीं है।
सुविधा है, लाहे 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 जाना लाहे आना है, जहाँ जाएगा तहाँ लाहे।
लाहे मतलब, लाहे मतलब नाव, नाव।
लाओ लाओ लाओ,
अच्छा, नाव से जाना, नाव से आना, सुविधाएं नहीं है।
सरकार का कुछ भी सुविधा नहीं।
क्या सरकार दे आपको?
सरकार रोज सड़क को मार्ग बनावे और उसके बाद जो है सो अपना ये स्वास्थ्य के लिए तो यहाँ पर अगर व्यक्ति मर भी जाता है तो कोई यहाँ से निकलने का रास्ता भी नहीं है, नाव सिवा कोई यहाँ पर रास्ता नहीं है।
इसीलिए सरकार से हम लोग गुजारिश करते हैं, इलेक्शन इलेक्शन जब भी होता है सब अपना अपना राजनीतिक दल अपना रोटी सेकने के लिए लग जाता है।
बाढ़ का बाढ़ का
रास्ता और मार्ग को नहीं देखता है जो कैसे मतलब यहाँ पर आदमी को सुख सुविधा हो, ऐसा कोई बात नहीं है। इलेक्शन लेकर अपना वोट लेकर घर में चला जाता है, एमपी एमएलए साहब सब, कोई किसी को देखने वाला नहीं है।
अच्छा, ये जो पानी है ये बाढ़ का पानी है?
ये बाढ़ का पानी हर एक साल जमावड़ा कर देता है और जमावड़ा
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हम चलेंगे, नाव पे चलेंगे भाई आपके।
दो मिनट लगेगा, देख लीजिए अपना।
बाढ़ को पानी यहाँ सालों सलीना आता है, लेकिन निकासी के दौरान निकासी भी नहीं है। जो न, ये अपना नदी धार के लिए भी निकासी सही नहीं खोला गया हुआ है, पानी जमावड़ा हो जाता है, फल फसल भी नहीं होता है, सारा धार में फंसे हो रहते हैं हम लोग।
बाढ़ आ जाएगा तो फसल कहाँ से होगा?
हाँ
ये जो जमावड़ा पानी का जो लगा है, निकासी अगर खोल दिया जाए तो क्लियर हो सकता है?
जी, क्लियर हो सकता है, बिल्कुल क्लियर हो सकता है।
क्यों नहीं खोला जाता है?
नहीं खोला जाता है जो अपना पुल पुलिया जो है सो।
सिक्योरिटी पैसा लेता है सर, हम खुल के बोलते हैं, सिक्योरिटी पैसा लेता है और उस इसको नदी को मुख को जाम करके रखा है।
हाँ?
ये बलांठ बलांठ गांव नाम है उसका।
हाँ,
मछली मारने वाला सब
मछली मार,
अच्छा, मछली मारने वाला जानबूझ करके इसे
जाम कर
हाँ जानबूझ करके।
फंसा के रखा है, खोल दे तो समस, समस्या क्लियर हो जाएगी।
जी।
हाँ क्लियर हो जाएगा।
ये सेक्रेटरी कौन है?
पलटन मुखिया बर्रा।
बरा। अच्छा, मुखिया जी नहीं खोलने देते हैं।
नहीं पैसा लेते कोई से खोल नहीं देगा। आप खेती करता है उसको खेती कोई काटने जाएगा तो काटने देगा, इसलिए पानी को लोग प्लास्टिक सटा करके और जाम करके रखा है।
करंट बनाता है, करंट बनाता है, उसमें मच्छी मरता है।
अच्छा, उसी में करंट बना के मछली मार लेता है लोग।
हाँ कौर लगा के।
वाह, ये तो हाईटेक हो गया।
अब अभी देखिए, अभी तुरंत एम एम एल ए का चुनाव विधानसभा का शुरू हुआ और ईटा फुटा रोरी और डालना शुरू कर दिया।
हाँ
अभी कोई गाड़ी नहीं जा रहा था, फुटा उटा डाला है कुछ, आप आए हैं खुद देखे होंगे कितना समस्या हमारे सबको सामने खड़ा है।
हाँ हाँ, वो तो देखिए रोड तो बह गया था, ये मैं समझ गया। अब ये आप बता रहे हैं कि चुनाव है इस वजह से उसमें रोड़ा भरा गया है, टुकड़े डाले गए हैं, ईट पत्थर डाले गए हैं।
जी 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 बिल्कुल जी
इसका ज्ञान मुझे नहीं था क्योंकि हमारी गाड़ी तो आई उधर से, लेकिन ये अभी किया गया है।
जी अभी तुरंत किया गया है, तीन से चार दिन में किया गया है ये सब।
पिछले साल कुछ नहीं किया इन लोग
भी नहीं है।
अभी भी अभी अभी सर अभी भी यहाँ पर इकहत्तर बहत्तर बूथ संख्या मतलब अठहत्तर सत्तर जाने के लिए बहुत कठिनाई है।
भी, पिछले पिछले बार
नाव से ही जाना पड़ेगा, नाव से ही आना पड़ेगा। सारा पुलिस एजेंट जितना अफसर ग्रेड का जो भी व्यक्ति है सबको नाव से जाना होगा, नाव से आना होगा नदी पार से।
अच्छा, पोलिंग, हाँ मतलब बूथ पर भी पोलिंग एजेंट को भी नाव से ही जाना हो, रास्ते नहीं है।
जी जी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं है रास्ता, सब मार्ग बंद है।
अगर पानी निकाल दिया जाए तो?
पानी तो सर निकल ही, वो जो बंद किया हुआ है तो निकलने का कोई मार्ग कहाँ है जो पानी निकल पावे।
अगर निकाल दिए जाए तो
तब सुविधा हो जाएगी, हम लोग को आराम हो जाएगा फिर।
सुखी जा सकती है, तब सुखी जा सकती है।
हम लोग का सुविधा सर ये होना चाहिए हम लोग का पहले ये सड़क बनना चाहिए। हमको कुछ नहीं चाहिए, वोट जो लोग ले ले, लेकिन पहले वोट बना दे, उसका बाद वोट मिलेगा।
ना ना, वोट ना बना दे, पहले सड़क बना दे फिर वोट।
हाँ, पहले सड़क बनाइए।
यही मांग है ग्रामीणों की, यही मांग है।
हम लोग का जो गुजरता है वो भगवान जानता है, बाकी धीरे धीरे जानता है।
और
और क्या समस्या है बाबा? लगभग जिंदगी तो जी ही लिए हैं।
ये रोड तो बिल्कुल गड़बड़ है।
हाँ,
जरा ठीक कर दीजिए तब ना आने जाने का लोग सुविधा होगा। हाँ, पहले रोड ठीक कीजिए ना तब ना आने जाने।
सर लरांच घाट से उत्तर की ओर देखिए, जो यहाँ बिल्कुल रास्ता नहीं है, पानी बहा हुआ है, कोई नेता इसको देखभाल नहीं करता है।
यही वो रास्ते हैं जिसका लोग बार बार जिक्र कर रहे हैं।
हाँ जी
चलिए हम जरा सा रास्ता आपको दिखा देते हैं। यही वो रास्ते हैं जिस पर अभी हम लोग चल के जा रहे हैं। देखिए ये वो रास्ता है जिसका लोग बार बार जिक्र कर रहे हैं और रास्ते तो वाकई में सिर्फ मिट्टी का ढेर बनाया गया है, यानी पगडंडी आप बोल सकते हैं। इस पे ईंट पत्थर वगैरह कुछ भी नहीं डाला गया है। आप पक्कीकरण और कालीकरण तो आप छोड़ ही दीजिए, ढलैया छोड़ ही दीजिए। यहाँ पर विकास के नाम पर ये देखिए यहाँ पानी है और इसमें मछली मारिए और मच्छी चावल आराम से खा लीजिए, बस यही विकास है इस क्षेत्र का। और इधर शायद ही कोई आता होगा, भूले भटके राही ही इस क्षेत्र में आ जाते होंगे। ये ये देखिए ये पूरा पगडंडी है और ये पगडंडी पकड़ कर जाया जाता है। लेकिन आप जरा सा सोचिए इस बात को, यहीं बगल में ये पानी का पूरा बहाव है, ये पानी का पूरा बहाव है और बहाव का धार बहुत तेज है, यानी कि इसमें जो है इसमें पूरा पानी का तेज धार के साथ अभी बहाव चल रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि पानी कितने मात्रा में इधर हो सकता है। और आगे तो आगे चलना, ये तो पगडंडी हम दिखा चुके हैं, ये रास्ते हैं, आम जन की ये समस्याएं हैं। और हम हम दिखाते हैं अगली खबर में कि यहाँ के लोग कैसे रहते हैं, कैसे जीते हैं, क्या खाते हैं और कैसे अपना दिनचर्या निकालते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही रहने दीजिए। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.